और देखे बिहार में करोना के बढ़ते मामलों ने लोगों से लेकर सरकार तक की चिंगता को बढ़ा दिया है 15 मई तक लोगडम को लगाना पड़ा है लेकिन इस लड़ाई में नितीश सरकार के सिपाही क्या कर रहे हैं? ज़रा देखे रात के अंधेरे में कुड़ता पाजामा धारी एक शक्त सरक से बैरिकेडिंग को हटवा रहा है अंधेरे की वज़े से कहानी आप ठीक से नहीं समच सके लेकिन ऐसा करने वाले साहब के चमकदार टैलेंट की कहानी सुनेंगे तो आपकी आँखे चौंधी आ जाएंगी पहले बैरिकेडिंग हटवाने की वज़े सुन लीजे उसके बाद आपको इनका परिचय देते हैं ये बिहार के भागलपुर से नितीश की पार्टी के विधायक गोपाल मंडल है खुद से बैरिकेडिंग हटवाने के नितीश के इस नगीने की बात सुन चुके हैं तो थोड़ा इनकी ओजवानी भी सुन लीजे सीधे बंदूक राइफल लेकर उतरने की बात करने वाले ये बड़बोले विधायक पहले भी अपने बयानों को लेकर विवादों में रह चुके हैं खेर ऐसे जन प्रतिनीधी समाज में कैसा उधारण पेश कर रहे हैं आप खुद अंदाजा लगा लिजे बैसे तो ये कोई नई बात नहीं है शगुन कोरुना ने विहार का हाल पूरा कर रखा है लेकिन उससे भी जादा बुरा हाल अगर किसी का है तो वो है स्वस्त सेवाओं का कोरुना मरीजों को जिन्दगी के साथ भी और जिन्दगी के बाद भी लचल विवस्था का खाम्याजा भुगतना पड़ रहा है मा के शव के पास बिलकते इस बेटे पर क्या बीत रही है इसको शब्दों में बया नहीं किया जा सकता यहीं नितीश के सुशासन का चमकता चहरा है जहां कोरुना मरीजों को मौत के बाद एंबुलिंस के नाम पर ये रिक्षा नसीब हुआ है तस्वीरे बिहार के स्वास्त मंतरी मंगल पांडे के ग्रिह जिले सिवान की है यहां कोरुना मरीज महिला मीना देवी को पहले तो इलाज नहीं मिला और जब मौत होई तो शव ले जाने के लिए रिक्षा दे दिया गया अप लोग हैं याप तुबाज जाए चारा हम लोग है मृतक महिला का परिवार शव को रिक्षे से ले ही जा रहा था कि मीडिया की लोग पहुँच गया कैमरा देखते ही प्रिशासन हरकत में आ गया और एंबिलेंस के लिए इंतजार करने को बोल दिया सिवान के इस डेडिकेटेड कोविट सेंटर का सोमवार को ही उदगाटन किया गया है और शुर्वात में ही लापरवाही की जो नजीर दिखी वो बिहार के स्वास्ते सिस्टम की जरजर हालत को बताने के लिए काफी है झाल झाल झाल